पहले हमने बात की किस तरह से हमने मेटा टाइटल और मेटा डिस्किप्शन जो है वो कीवर्ट से अप्टिमाईस करनी है वो तो हमने देख लिया किस तरह से हम कोशिश करते हैं कि कीवर्ट को ग्रूप जो हमने असाइन किया होता हूँ पेज के अपड़ उसी ग्रूप में हम कोशिश करें कि उनको हम एक फ्रेस बना लें के लिए और एक डिस्क्रिप्शन भी हम जनेरेट कर लें लेकिन यही कीवर्ड आगे चलके हमें कॉंटेंट में भी चाहिएं जैसे हमने पहले बात की कि कॉंटेंट बहुत जरूरी है और गूगल कॉंटेंट को ही इंडेक्स करता है अगर कॉंटेंट गूगल को वेबसेट पे नहीं मिलेगा तो वेबसेट इंडेक्स नहीं करेगा क्योंकि गूगल का जो एल्गोरिधम है वो इसी तरह से डिजाइन हुआ है कि वो इनसान तो है नहीं वो एक मशीन ही है और वो चाहता है कि वो मैक्सिमम मैच करें कि लोग क्या सर्च कर रहे हैं और आपकी वेबसेट में क्या लिखा हुआ है तो यह जो बीच में पूरा प्रोसीजर चलता है यह आप गूगल का अल्गरियोद्म या उसका पूरा जो प्रोग्राम है वो काम करता है और वो यह डिसाइड करता है क्या करके जूजर ने एक ची करना है उसके metatags भी और उसके content भी उसी group में से होने चाहिए आप overlap नहीं करेंगे आप एक group को दूसरे page पर नहीं लिखेंगे और दूसरे page पर पहले page पर नहीं लेकर आएंगे मैं example होंगो उसी mobile phone store की जिसमें हमने mobile phone की पहले keyword research की थी उसी को हम continue करेंगे और हम यह कोशिच करेंगे यह देखने कि किस तरह से keywords हम content के आप पर optimize कर सकते हैं तो मैंने एक example लिए है एक content की sample है आपके किसी page के लिए अगर मैंने mobile phone प्राइस या mobile phone पाकिस्तान के अपर page बनाना है तो कुछ content इस तरह से होगा इस content में आप बिख सकते हैं कि एक heading है और उसके निच्छी content है यह भी paragraph है हमने content ज्यादा है हमने content ज्यादा लिखा हुआ है लेकिन अभी मैं example के लिए आपको बताऊंगा कि मैं इस paragraph को किस तरह से अपने keywords से optimize कर दूँगा यह already optimized है लेकिन देखने में एक arm user को नहीं पता चलता किसमे keywords कहां पे हैं तो अगर आप भी इसको देख रहे हैं अगर आप इसको पढ़े हैं एक minute के लिए तो आपको भी शा अपकिसान itself एक keyword है और उसके बाद जितने भी आपको red नजर आ रहे हैं यह सारे words यह हमारे keywords ही हैं जो हमने गुमा पर आके कोशिश की थी के sentence के structure के अंदर हम इसको content के अपर लिखे हैं अब इसके लिखने का फाइदा क्या है इसके लिखने का फाइदा यह है कि जब Google हमार इस topic के अपर है और अगर इस topic के अपर है तो जारी सी बात है इसी topic की बार बार बात भी होगी तो बार बार बात होगी तो मैं बार बार use भी करूँगा और इसको मैं ऐसे use करूँगा कि पढ़वें वाले को गलत ना लगे क्योंकि अगर मैंने बहुत दफार इसको use कर लिय तो इसको बोलते हैं keyword stuffing तो मैं उसको stuff कर लूँगा मैं मतलब उसको ज्यादा भर दूँगा अपने pages को जो हमें नहीं करना इसके लिए हमें keyword density का ख्याल रखना है जो के तकरीबन 3-5% की recommended density होती है अब keyword density क्या है इस पे हम अभी बात करते हैं लेकिन आपको इसमें एक और बात clear कर दूँ कि जो आपको red color के words नजर आ रहे हैं ये तो हमारे keywords हैं लेकिन हमने ये भी देखना है कि Google अगर एक चीज़ को search करता है या एक चीज़ को optimize करता है तो ये भी दियान में लगता है कि वो particular page में उस particular topic के बारे में discussions हो रहे ही होंगी for example, सबसे पहले अगर हमने देखा mobile phones को, जहाँ आप mobile phones की बात हो रही है तो वहाँ पर mobile brands की बात भी होगी उनके specifications की बात भी होगी परसी तरह से prices की भी बात हो सकती है so, ये सब चीज़े मिल के काम करती है अगर हम अपने keywords को optimize कर रहे है तो आप make sure करें कि उसी text के अंदर synonyms भी डाले है synonyms मतलब कि जहाँ पर store की बात हो रही है वहाँ पर marketplace भी use हो सकता है तो इस तरह से आपको utilize करना है अपने content को ताकि Google को ये लगे हैं कि हाँ इस सिरफ keyword specific content नहीं है एक general content है जिसमें keyword की बात हो रही है और मतलब main topic की बात हो रही है लेकिन साथ और भी चीज़ें discuss हो रही है तो अगर एक natural behavior आप देखें तो लोगों में अगर आपने किसी चीज़ को present करना है तो अगर आप एक ही word बारबा बोलेंगे वो हम इस तरह से करते हैं लेकिन एक चीज़ा में ध्यान में रखनी है वो keyword density जो के 3-5% allowed है density से क्या मुराद है density से मुराद ये कि आपके page में certain keywords कितनी दफ़ा repeat हो रहे है मतलब ये कि मैंने mobile phone के अपर content लिखा तो अगर मैंने 100 words लिखे हैं 100 words में से मेरा mobile phone का जो word है वो कितनी दफ़ा repeat हुआ अगर वो एक दफ़ा लिखा गया तो 1% अगर दो दफ़ा लिखा गया तो 2% इस तरह से अगर 100 में से मैं calculate कर रहा हूँ तो वो percentage उसकी बरती चली जाएगी अगर मैं 100 laws लिख रहा हूँ है कि आप कोशिश कर रहे हैं इसको blackmail करने की या आप उसको black hat SEO भी बोलते हैं जिसमें हमने जिकर किया था कि कुछ चीजें Google मना करता है ये उन चीजों में से एक है Google नहीं चाहता कि आप सिर्फ अपने keywords की और पर ही content लिखे है Google ये चाहता है कि आप general content लिखें लेकिन चुकि हमने SEO भी करनी है तो हम Google की guidance के मताबिक जो वह मना करता है हम वो नहीं करेंगे हम सिर्फ अपने words प्रापरली उतनी दफ़ा यूज़ करेंगे जितनी दफ़ा हमें पता है कि Google माइंड नहीं करेगा वो safe जो density है वो 33% तक है कुछ लोग 5% भी जाते हैं कुछ लोग 5% से उपर जाते हैं लेकिन फिर वो Google से hit भी हो सकते हैं कुछ लोग 1% तक रहते हैं आपके उपर depend करता है कि आपने क्या लिखना है तो अगर आपको लगता है कि 1% से आपने उपर नहीं जाना तो आप 1% तक रहने दे अगर आपको लगता है कि 3% तक आपको मसला नहीं है तो आप 3% तक चले जाए यह चीजें आपने देखनी है और अगर आपको लगे कि नुकसान होने लगा है या हो रहा है तो आप उसको फॉरन चेंज कर सकते हैं एनिवेज यह देंसिटी पता कैसे करते हैं सवाल यह है कि देंसिटी हम कहां देख सकते हैं तो अगर आप टेक्स्ट लिख रहे हैं एक नॉट पैड में या वर्ड डॉकुमेंट में तो आपके पास टूल्स अवेलेबल हैं जिसके तयाथ आप देंसिटी चेक कर सकते हैं और अगर मैंने अपने कॉंटेंट की देंसिटी देखनी हो तो मुझे कुछ इस तरह से एक टूल बताएगा मैं आपको इसका भी लाइव डिमा भी दिखाता हूँ जैसे कि हमें स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस वक्त मैंने यह जो कॉंटेंट है जो मैंने अपने पेज के लिए लिखा हूँ और इसमें मैंने तकरीबन तीन परागराफ लिखे हैं और यह almost keyword optimized content है और यह वही paragraph है पहला जिसकी हम अभी बात कर रहे थे लेकिन अब मैंने इसकी पूरे content की density check करनी है तो मैं इसको copy करूँगा मैं इसको select all करके copy करूँगा और google पे मैं जाओंगा और जाके लिखूंगा keyword density checker बहुत सारे tools available हैं already market में जिसको आप use कर सकते हैं लेकिन मैं recommend करेंगा tool जो कि SEO book का है जिसमें आप यह जो second result है इस पर आप click करेंगे तो आपको इस page पर ले आएगा अगर आपको यह इस तरह से नजर नहीं आ रहा है तो possibility है शायद वो आपको कहें कि login करें अगर आप अलोड़ी use करना चाहें तो आप भी कर सकते हैं anyways मैं यहाँ पर अपना content paste करूँगा और आप यह देख सकते हैं कि मैंने अपना content लिखा था यहाँ पेस्ट कर दिया है और आल्मूस्ट 3 paragraphs इसी के अंदर available हैं अब आपने यह ध्यान में रखना है कि URL नहीं है यह HTML भी नहीं है यह basically plain text है मैंने plain text लिखा मैं अपर से plain text select करूँगा और plain text copy करके मैं scroll करके नीचे जाँगा और इन options को मैं default ही रहने दूँगा और इसको मैं submit कर दूँगा जैसे मैंने इसको submit किया तो उसमें एक list open कर दी जिसमें आप अनों सारा text देख सकते है इसमें वो आपको यह बता रहा है कि आपके total words कितने है जिसकी count तकरीबन 236 है उसमें unique words कितने है unique का मतलब यह है कि यह words repeat नहीं हो रहे यह एक जफ़ा ही आये है उसके बाद आप नीचे आएंगे तो आपको वो तीन कॉलम निखा रहा है जिसमें कॉलम 1 में single words कॉलम 2 में 2 words और कॉलम 3 में 3 word phrases है single word में आप देखेंगे तो mobile तकरीबन 25 दाफा यूज हो रहा है और इसकी density 6.05% है Pakistan तकरीबन 14 दाफा यूज हो रहा है और इसकी density तकरीबन 3.39% है आप कौन सा content कितनी दाफा यूज हो रहा है आप next words देखेंगे तो in Pakistan तकरीबन 10 दाफा यूज हो रहा है उसकी density 4.84% है prices in तकरीबन 8 दाफा यूज हो रहा है जो कि 3.87% है आप देखेंगे कि prices in Pakistan और mobile phones in Pakistan असल में ये combination है दो-डो words का जो कि हमें वो दिखा रहा है तकरीबन 10 दाफा नजर आ रहा है लेकिन जब आप 3 phrases में जाएंगे 3 word phrases में prices in Pakistan ये वो phrase है जो सबसे जाजा यूज हो रही है जिसकी count 8 है और तकरीबन उसकी 5.8% density है आप ये जाज दखेंगे कि आप 4 word phrases में जाएंगे तो prices in Pakistan से पहले mobile लगावा होगा so mobile prices in Pakistan basically आपका 4 word long tail keyword होगा जो आपने तकरीबन 13 दाफ़ा लिखा होगा और वो उसकी density होगी इस तरह से हम density चेक करते हैं अब भी ये टूल सिर्फ हमें 3 word phrases सक बताता है लेकिन आप different tool यूज़ करके इसको मजीद in-depth देख सकते हैं कि कौन से words आपके repeat हो रहे हैं और आखिर में आप ये भी कर सकते हैं कि आप इनको ये export की बटन से जो कि बिल्कुल उस column के नीचे दिखाई दे रहा है इसको आप click करेंगे तो ये आपका सारा-का-सारा content ये export भी हो सकता है जैसे हम इसको click करेंगे ये एक file download कर सकता है इसने keyword density की file download की और ये excel sheet में है जब मैं इसको open करूंगा तो ये मेरे पास ये ही same format जो है ये ही same content मेरे पास उसमे excel में भी आजएगा जो कि मैं बाहर में utilize कर सकता हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं जैसे कि आपका टेक्स्ट आपके पास कहीं पड़ा हुआ है लेकिन अगर आप CMS यूज कर रहे हैं जो कि हमने recommend किया WordPress यूज करें तो WordPress के अंदर इस तरह से suggestions भी आती हैं उस plugin के अंदर जो हमने पहले title और description के लिए use किया था उसका नाम Yoast SEO plugin है और भी बहुत सारे plugins available है लेकिन recommended plugin जो है वो Yoast का SEO plugin है जिसमें वो आप उसको keyword देती है focus keyword के तोर पे जैसे कि हमारा जो primary keyword था वो mobile phones था जब आप उसको focus keyword देंगे तो आप title में और description में जितनी दफ़ उसको use करेंगे वो इसको भी आपको suggestions देगा लेकिन उसको साथ साथ आपको काफी और suggestions भी देगा जिसमें वो एक suggestion हमें ये भी दे रहा है कि आपका जो word है वो ज़्यादा दफ़ उसको कम करें और अगर आपकी density कम है तो आपको ये भी suggestion देगा कि इसको ज़्यादा करें और आपको बताएगा कि आपके लिए कौन सी density ठीक है तो ये suggestions बड़ी important है और अगर आप wordpress यूज़ करें तो SEO wordpress पे इसी वज़़े से असान है कि आपको ये जो एक assistant के दोड़ पर एक आपको plug-in help करता है वो आपको इसका suggestions देकर help करता रहेगा